खबर सहरसा से है जहां सिम्री बख्यातपूर पुलस ने अलग-अलग थाना शेत्र के हत्यार के साथ तीन बदमाशों को गिराफतार करने में कामियाबी हासिल की है सिम्री बख्यातपूर डियासपी मुकेश कुमार ठाकूर ने जानकारी देते हुए बताया कि कंड्रिया और पी सोनवार श्राज और बनमा इठहरी थाना शेत्र के बदमाशों को गिराफतार किया गया है गिराफतार बदमाश में ललन कुमार पप्पू यादफ पंकर यादफ शामिल है इन तीन बदमाशों के पास से दो देसी कटा एक पिस्तल दो मैगजीन ग्यारा जिन्दा कार्थूस और पांच खोका पुलिस ने बरामत किये हैं फिलाल गिराफतार बदमाशों के विरुद्ध संबंदित थानों में मामला दर्श कर जेल बेजने का काव्याद में पुलिस जुट गई है कल 22 माई 2024 को सुनवर्शा राज थाना अंतरगर्द अमरिता गढ़ बजाग के पास दो पप्चों के बीच आपसी विवाद में एक वक्ति के द्वारा जिसका नाम पकु यादव पितास्वर्गी जंग बहादूर यादव है इनके द्वारा जो है पिश्टल से अपड़िय अगर्टा कारिद करने की कोशिस की गई इसकी सुचना मिलते ही तुरंद पुलिस के टीम के द्वारा जाकर इनको गिरफ्तार किया गया है और इनके पास से एक पिश्टल तो मैग जीन और आठ जिन्दा कार्दूस मिला है इस समद में सुनवर्चा राज ठाना कांड संक्रा 84-24 भी धर्ज किया गया है और कांड में सलिप्त अन्य लोगों को भी उसके खिलाबी छापे मारी की जा रहे हैं और आगे की बिली समत करवाई की जा गया है